नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कुछ बेहद महत्वपूर्ण शॉर्ट नेम की full form. ये ऐसे शब्द हैं जो अक्सर सुनने में आते हैं, जिन्हें आप न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं, लेकिन आपको इनका पूरा नाम नहीं पता होता है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि ये बेसिक चीज़ें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है STF. STF की full form होती है स्पेशल टास्क फोर्स। इसको हिंदी में कह सकते हैं विशेष कार्य बल। दोस्तों जहां पर आप देखते हैं कि साधारण प्रोफेशनल पुलिस काम नहीं कर पाती है, किसी काम को अंजाम तक नहीं पहुंचा पाती है, वहां पर STF की टीम को लगाया जाता है, यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स को लगाया जाता है। नेक्स्ट है एसआईटी। एसआईटी की full form होती है स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम। दोस्तों आप देखते हैं बहुत सारे ऐसे मामले होते हैं जिनकी जांच पड़ताल करने के लिए एसआईटी का गठन किया जाता है या फिर एसआईटी टीम बनाई जाती है। तो एसआईटी को कहते हैं स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम। इसमें दोस्तों IAS, IPS, PCS level के अधिकारी होते हैं। नेक्स्ट है ATS. ATS की full form है एंटी टेररिज्म स्क्वाड। इसको हिंदी में कहते हैं आतंकवाद निरोधक दस्ता। नेक्स्ट है NIA. NIA की full form होती है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। इसके बाद है CAG. इसको कहते हैं CAG. CAG की full form होती है कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल। इसको हिंदी में कहते हैं नियंत्रक और महालेखा परीक्षक। Next is ED. ED का दोस्तों आपने बहुत बार नाम सुना होगा कि किसी सेलिब्रिटी के घर या फिर किसी पॉलिटिशियन के घर ED का छापा पड़ा। तो ED की full form है इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट। इसको हिंदी में कहते हैं प्रवर्तन निदेशालय। ED यानी कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट भारत सरकार के वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन एक विशेष वित्तीय जांच एजेंसी है। इसका मुख्यालय जो है वो नई दिल्ली में स्थित है और इसका काम है ब्लैक मनी को रोकना और मनी लॉन्ड्रिंग के केस की जांच पड़ताल करना। Next is BAT, B A T. BAT की full form है बॉर्डर एक्शन टीम। ये पाकिस्तान की तरफ से सीमा पर लगाया जाने वाला बल है। जैसे भारत की तरफ से बीएसएफ होती है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, उसी तरह से पाकिस्तान की जो फोर्स है इसका नाम है BAT, border action team. Next is LAC. LAC की full form है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल। इसको हिंदी में कहते हैं वास्तविक नियंत्रण रेखा। दो रेखाएं हैं, एक है LAC और एक है LOC.
LAC की फुल फॉर्म है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इसको हिंदी में कहते हैं वास्तविक नियंत्रण रेखा, और ये है भारत और चीन के बीच में। और दूसरी जो है वो है LOC। LOC की फुल फॉर्म होती है लाइन ऑफ कंट्रोल, इसको कहते हैं हिंदी में नियंत्रण रेखा। ये है भारत और पाकिस्तान के मध्य। नेक्स्ट है LG। LG इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस का निर्माण करती है और इन्हें बेचती है। LG का पूरा नाम है लाइफ्स गुड। ये इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स यानी कि इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस बनाती है, जैसे TV, cooler, fridge, press, mobile phone इत्यादि। नेक्स्ट है HP। HP की कई तरह की अलग अलग फुल फॉर्म होती हैं। यहाँ पर हम तीन अलग अलग HP की फुल फॉर्म आपको बताएंगे जिनके बारे में आपको अच्छे से समझ लेना चाहिए। तो यहाँ पर जो हमने पहले रखा है वो है हिंदुस्तान पेट्रोलियम। हिंदुस्तान पेट्रोलियम यानी HP। HP ये जो कंपनी है ये गैस और पेट्रोलियम बेचती है। नेक्स्ट HP है हैवलेट पैकार्ड। हैवलेट पैकार्ड आपने देखा होगा HP का जो लैपटॉप आता है, HP की जो प्रिंटर आते हैं और भी कई सारे प्रोडक्ट आते हैं। तो यहाँ पर हम उसी HP की बात कर रहे हैं। इसकी फुल फॉर्म है हैवलेट पैकार्ड। नेक्स्ट HP है हॉर्स पावर। हॉर्स पावर को शॉर्ट में बोलते हैं HP और इसका पूरा नाम है हॉर्स पावर। इसको हिंदी में कहते हैं अश्व शक्ति। HP यानी कि हॉर्स पावर में किसी इंजन की कैपेसिटी मापी जाती है। जैसे पूछा जा सकता है कि ये कितने हॉर्स पावर का या कितने HP का इंजन है। नेक्स्ट है HUL। HUL एक कंपनी है जो कि FMCG प्रोडक्ट का निर्माण करती है और बेचती है। HUL इसका फुल फॉर्म है हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर इंग्लैंड की कंपनी है। इसका जो मुख्यालय है वो इंग्लैंड में है और भारत में इसका मुख्य कार्यालय है मुंबई में। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये कंपनी FMCG प्रोडक्ट का निर्माण करती है, जैसे soap, shampoo, detergent powder, beauty cream, body lotion, talcum powder इत्यादि। नेक्स्ट है ITC। ITC की फुल फॉर्म है इंडियन टोबैको कंपनी। ये कंपनी भी FMCG प्रोडक्ट बनाती है। इसके बाद है MRF। MRF की फुल फॉर्म है Madras rubber factory. Madras rubber factory यानी MRF। MRF के आपने देखे होंगे कि टायर आते हैं और इसके बैट यानी कि बल्ले आते हैं। तो ये कंपनी विशेष रूप से टायर, ट्यूब और बैट आदि के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है ACC। ACC कंपनी सीमेंट का प्रोडक्शन करती है और ACC की फुल फॉर्म है एसोसिएटेड सीमेंट कंपनी। ये कंपनी सीमेंट बनाती है। आपने देखा होगा ACC silver cement, ACC gold cement. Next है डेल। डेल एक अमेरिकन कंपनी है। आप जानते हैं कि ये कंपनी विशेष रूप से लैपटॉप के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है।
डेल की full form है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक लिंक लाइब्रेरी। क्या है? Digital electronic link library. Next है HAL। HAL की full form है Hindustan aeronautics limited. Hindustan aeronautics limited का मुख्यालय है कर्नाटक की राजधानी बंगलुरु में। ये एक एरोस्पेस और रक्षा कंपनी है जो कि फाइटर प्लेन, एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर के साथ साथ इनके पार्ट्स का निर्माण करती है। अभी मैंने आपको HAL की full form बताई, अब देखते हैं HCL की full form. HCL की full form है हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड। क्या है? Hindustan computer limited. नेक्स्ट है HTC। HTC company specially smartphone और टैबलेट्स बनाने के लिए बहुत ही फेमस है। HTC की full form है हाईटेक कंप्यूटर। ये ताइवान की कंपनी है। ताइवान देश है और ताइवान की राजधानी है ताइपे। नेक्स्ट है DRDO। DRDO की full form है defence research and development organisation. इसको हिंदी में कहते हैं रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। क्या कहते हैं? रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। इसकी स्थापना हुई थी सन 1958 को। ये भारत की रक्षा से जुड़े अनुसंधान कार्यों के लिए अग्रणीय संस्था है। इसके बाद है ONGC। ONGC की full form है oil and natural gas corporation limited. ये भारत में कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस की सबसे बड़ी कंपनी है।
दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for joining us.